दोस्तों आज सुबह की बात है, बहुत ही छोटी सी गलती थी, लेकिन दोस्तों नुकसान बहुत बड़ा हो सकता था, जो कि मेरे से ही दोस्तों गलती हुआ था। और कैसे हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आज सुबह की बात है, मैं अपना गाड़ी निकाला पार्किंग में से और दूसरी जगह पार्किंग में गाड़ी डालने ही वाला था। जैसे ही मैं दोस्तों पार्किंग को देखा कि पार्किंग खाली है, कोई भी नहीं है वहाँ पे और साइड में भी कोई नहीं है, और मैं दोस्तों अपने गाड़ी को थोड़ा सा आगे लिया कि मैं रिवर्स में लेकर पार्किंग में डाल देता हूँ। तो दोस्तों क्या हुआ, राइट में कोई भी गाड़ी नहीं थी, तो मैं राइट में एक बार देख लिया था, तो मुझे ऐसा लगा कि अभी तो कोई गाड़ी नहीं है, क्योंकि दोस्तों सोसाइटी था, बिल्डिंग के अंदर था। अगर सड़क पे कहीं होता तो मैं सावधान होता था, लेकिन बिल्डिंग के अंदर की बात है तो मैं सोचा कि अभी तो कोई भी नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो मैं अपने गाड़ी को हल्का सा आगे लिया। आगे लेके जैसे ही मैं पीछे बैक करने लगा गाड़ी को दोस्तों, वैसे ही मेरी नज़र लेफ्ट साइड के ओआरवीएम पे गई और लेफ्ट साइड का ओआरवीएम जो है दोस्तों मैं उस पर देख रहा था। क्यों देख रहा था उसमें? क्योंकि जो लेफ्ट में गाड़ी खड़ी थी मुझे उसको संभाल कर अंदर पार्किंग में अपनी गाड़ी को लगाना था, तो इसके लिए मैं लेफ्ट में देख रहा था। जैसे ही ऐसे लेफ्ट में देखकर मैं गाड़ी को पीछे ले रहा था तो एक भाई साहब मेरे राइट से, मतलब उस साइड से आए और मेरे पीछे ही गाड़ी एकदम लाके लगा दिए। दोस्तों गाड़ी लाके लगा दिए और हॉर्न भी नहीं मारा। अगर हॉर्न बजाते तो मैं देख लेता था कि पीछे कोई आ गया, लेकिन दोस्तों हॉर्न न बजाने के कारण मुझे लगा कि कोई मेरे पीछे नहीं आ रहा है। और नसीब ऐसी एक ख़राब थी दोस्तों कि मेरा ये जो सेंसर लगा हुआ है वो मेरा ख़राब हो गया है, मतलब शायद अभी ख़राब हुआ, क्योंकि इससे पहले तो बराबर आवाज़ आता था। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि जब कोई पीछे आएगा तो लंबी आवाज़ आएगी बीप की, लेकिन दोस्तों ख़राब होने के कारण और मेरा निगाह लेफ्ट में था, मैं लेफ्ट की गाड़ी को देख रहा था और बीप भी ख़राब थी, मतलब सेंसर भी ख़राब था, जिसके कारण जब वो भाई साहब ने मेरे पीछे गाड़ी ला के लगा दी और मेरी गाड़ी धीरे धीरे रिवर्स में इस तरह से आ रही थी, तो एकदम जब नज़दीक आ गया दोस्तों सटने के पोजीशन पे, तभी उन्होंने मुझे हॉर्न बजाया। और जैसे ही हॉर्न बजाया वैसे दोस्तों गाड़ी में जब कभी भी रिवर्स में लेता हूँ तो दोस्तों मैं एक्सीलेटर नहीं देता हूँ, सिर्फ क्लच को धीरे धीरे छोड़ता हूँ और एक पैर मेरा ब्रेक के ऊपर रहता है। जैसे ही उन्होंने हॉर्न बजाया वैसे ही मैं ब्रेक दबा दिया, गाड़ी रुक गई। जब मैं दोस्तों उतर कर देखा तो मुश्किल से चार इंच बचा हुआ था, चार इंच की दूरी पर मेरी गाड़ी खड़ी हो गई, कोई भी नुकसान नहीं हुआ। दोस्तों बहुत बड़ा नुकसान नहीं होता, लेकिन थोड़ा बहुत स्क्रैच आ जाता था गाड़ी में। तो दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप कभी भी गाड़ी को रिवर्स में लें तो दोस्तों दोनों मिरर को बराबर ही देखें, एक बार इधर देखें एक बार इधर देखें, क्योंकि आज मेरे से यही गलती हुआ कि सोसाइटी के अंदर मैं सोचा कोई आया नहीं है, अभी तो कोई आया नहीं, अगर आएगा तो हॉर्न बजाएगा, और मैं लेफ्ट में देखकर रिवर्स ले रहा था, गाड़ी अंदर डाल रहा था और राइट में ऐसा हादसा होने से बच गया। तो दोस्तों आज यही हादसा मेरे साथ होने वाला था, छोटा सा था लेकिन हादसा तो हादसा होता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।